देखते हैं फोर नंबर। कह रहा है माना कि आर एक रिलेशन किस तरह से दिखाया जा रहा है, A comma B order pair के फॉर्म में, जहां ए एंड बी क्या है आपका belongs to Q, A and B belongs to Q, यानी ए और बी क्या है जी आपके परिमेय संख्याएं हैं, परिमेय संख्या है, रेशनल नंबर है। और यह भी कह रहा है कि ए माइनस बी जो है ना बिलोंग्स टू जेड, यानी कि यह एक पूर्णांक है, ए माइनस बी का डिफरेंस जो है वह पूर्णांक है, द्वारा परिभाषित संबंध आर Q से Q में एक संबंध है, ठीक है, Q से Q में संबंध है, यानी कि R यहाँ पे सबसेट है Q क्रॉस Q का, ठीक है। तो हमें दिखाना है, पहला क्या दिखाना है कि A comma A belongs to R सभी A belongs to Q के लिए। तो बहुत ही सिंपल सी बात है जी, पहला कंडीशन लेते हैं, एक एक करके सबको देखा जाएगा। A comma A belongs to R, ये इससे, इस रिलेशन से बिलोंग करना चाहिए, यानी कि इसका डिफरेंस ए ए का डिफरेंस क्या होना चाहिए, एक पूर्णांक होना चाहिए। तो अगर हम पहले के लिए बात करें A and A belongs to R की बात करें तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं ना, आप इसके अनुसार, इस स्टेटमेंट के अनुसार कि A minus A is equal to zero और zero belongs to Z, zero एक पूर्णांक है ना, जीरो एक पूर्णांक है, तो ये तो साबित हो गया ना, है ना, यह तो साबित हो जा रहा है। चलिए, तो ये किसके लिए, तो for all A belongs to Q, यानी कि ए कोई भी यहाँ पे परिमेय संख्या हो सकता है। पहला।